Haryana के रोहतक में एक बेहद ही सनसनीखेज घटना हुई, जहां पर मामूली सी रंजिश को लेकर पांच लोगों की सरेआम हत्या कर दी गई। ये रोहतक जिले का जाट कॉलेज का छात्रावास में कुश्ती हॉल है। यहीं पर कल शाम करीब साढ़े सात बजे ये वाकई में दिल दहला देने वाली घटना हुई, जब जो जो मुख्य आरोपी बताया जा रहा है सुखविंदर नाम का, वो अपने कुछ साथियों के साथ यहाँ पर मौजूद था और यहाँ पर पहले से ही जो अन्य कोच हैं, जिसमें मनोज, सतीश और एक जो महिला पहलवान है और इसके अलावा मनोज की पत्नी, वो भी यहाँ पर मौजूद थे। तो जो सुखविंदर है उसने अपने कुछ साथियों के साथ यहाँ रह तमाम जो लोग थे उन पर ताबड़तोड़ फायरिंग कर दी। देखिए यहाँ पर जगह जगह आपको ब्लड स्टेन्स भी दिखाई देंगे। पुलिस ने फिलहाल पूरे इस कुश्ती हॉल को सील कर रखा है, क्योंकि अभी तक फॉरेंसिक टीम ने यहाँ से सैंपल कलेक्ट नहीं किए हैं। और ये बताया जा रहा है कि जो आप ऊपर बालकनी देख रहे हैं, पूरा झगड़ा इसी पर हुआ। यहीं पर सरेआम फायरिंग की जा रही थी और आसपास बड़ी संख्या में लोग भी मौजूद थे। वो तमाम जो लोग यहाँ पर थे वो गोलियों की आवाज़ सुनकर जब तक मौके पर पहुँचे तब तक यहाँ पूरी तरह से आसपास खून बिखरा हुआ था और पुलिस मौके पर पहुँची। जो घायल थे तो तमाम लोगों को अस्पताल भेजा गया, जिसमें पांच लोगों की मौत हो गई जबकि तीन अन्य घायल बताए जा रहे हैं और उसमें एक छोटा बच्चा भी शामिल है। इस पूरे मामले में जो मुख्य आरोपी है जिसका नाम आ रहा है सुखविंदर, बताया जा रहा है कि सुखविंदर की अखाड़े में कोच को लेकर कोई झगड़ा चल रहा था लगातार और उसी को लेकर ये पूरी घटना हुई। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की छानबीन कर रही है कि आखिर सुखविंदर ने कैसे पूरी साजिश रची, क्योंकि बताया जा रहा है कि सुखविंदर ने ही तमाम जो लोग हैं, जिसमें मनोज है और सतीश है, उनको बातचीत के लिए बुलाया था, क्योंकि सुखविंदर यहीं पर रह रहा था और उसने बातचीत के लिए बुलाया और उसके बाद उसने पूरी प्लानिंग के तहत ये हमला किया। कैमरा पर्सन नितिन के साथ विमल कौशिक, News24 रोहतक।